तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे Airforce के जितने भी लाल हैं। बिल्कुल बेसब्री से इंतजार रिजल्ट का हो रहा है, बट रिजल्ट के साथ दिल में धक धक भी है कि सर आखिर Phase 2 के लिए कैसे खुद को बेहतर ढंग से तैयार करना है। आज का ये सेशन बहुत कमाल का है सभी इंडियन Airforce के मेरे लाल के लिए, और मैं थोड़ा एक्साइटेड और खुश इसलिए भी हूँ कि जल्द ही आपको पता होना चाहिए गवर्नमेंट बहुत ही स्ट्रॉन्ग इनिशिएटिव ले रही है इस समय इस बात को लेकर के कि अग्निवीर को परमानेंट कैटेगरी में लिया जाए, और जल्दी ये खुशखबरी आप सबके सामने होगी। मैं जानता हूँ समाज में बहुत सारे लोग ये कहने के लिए बैठे होते हैं कि आप अग्निवीर जा रहे हो, तो मैं आप बिल्कुल अग्निवीर ही जा रहे हो, बट आप परमानेंट जा रहे हो, इस बात का प्रॉमिस है सौरभ सर का आपके साथ, और वो चीज़ हम करके दिखाएंगे। तो जो जा चुके हैं वो तो श्योर शॉट है ही, बट जिनको जाना है उनको अभी से लगना और प्रूफ करके दिखाना है। तो आज का सेशन बहुत खास Airforce Action Y, जिसकी हम बात करेंगे one oblique twenty five examination की। Self-introduction part Airforce और GD का क्या रोल है, किस तरह से आप बोलिए जिससे आप 100% अच्छा परफॉर्म कर सकिए। एग्जैक्टली इसको बताने का उद्देश्य यही है कि घर बैठे अभी से प्रैक्टिस शुरू कर दो, वरना मत बैठो, फटाफट उठो और भाग करके तेजी के साथ एमकेसी का हिस्सा बनो। आपके फिजिकल से लेके GD से लेके आपके मेडिकल तक की गारंटी हम देंगे और 100% गारंटीड आपको बेलगामी कर्नाटका और ताम्बरम चेन्नई का हिस्सा बनाएंगे। ये वादा है Major Kalshi Classes का और ये वादा है सौरभ सर का आपके साथ। तो चलिए तेजी के साथ शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण सेशन की ओर। तो Phase 2 में सबसे अहम चीज़ यही है कि भाई सबसे पहला काम जब GD के प्रॉस्पेक्ट को हम शुरू करते हैं तो आप डिक्टेशन या रीडिंग, दैट मीन आपको एक सीट दे दी जाती है जिसको आपको रीड करना होता है, जो भी टॉपिक होता है उसको आप रीड करते हैं। देन <clears throat> रीडिंग कंप्लीट होने के बाद उस टॉपिक पे आपको अपने कुछ पॉइंट्स नोट करने होते हैं, दैट मीन लिखने होते हैं। देन फिर उन्हीं पॉइंट्स को आप नरेट करते हैं इंक्लूडिंग Introduction. दैट मीन पहले आप Introduction देंगे 20 से 25 सेकंड तक बच्चा, उसके बाद उस टॉपिक को नरेट करेंगे शॉर्ट फॉर्म में जिस टॉपिक पे आप GD करने वाले हैं। Then finally your GD starts. But इससे पहले कुछ बेसिक डिटेल आप GD आपको जानना बहुत जरूरी है कि किन की पॉइंट एंड फैक्टर्स का आपको ध्यान देना है। ये स्लाइड लेते जाइएगा बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है हर Phase 2 की तैयारी करने वाले बच्चों को। तो मैं यही कहना चाहूँगा दिल से बेटा, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करिए जिससे उनको एक क्लैरिटी मिल जाए कि एग्जैक्टली Phase 2 की प्रक्रिया में क्या-क्या होता है, किन बातों का ध्यान देना है और कैसे लग के तैयारी करके 100% इस बार सफल हो जाना है। आते हैं Self-introduction पार्ट पे। ऑब्वियसली आपका Introduction up to the mark होना चाहिए, नो ग्रामेटिकल एरर और प्रोनाउंसिएशन आपके अच्छे होने चाहिए। Lot of candidate have a lots of problem in their communication, और कम्युनिकेशन में प्रोनाउंसिएशन एक बहुत अहम रोल अदा करता है बच्चा। And if you not making a right pronunciation then that's not come as a clarity, तो वो कहीं ना कहीं दिक्कत का विषय होता है। ग्रामेटिकल एरर्स होने ही नहीं चाहिए। तो ये बेसिकली Self-introduction में तीन प्रोस्पेक्ट पे ध्यान देना है, Introduction पार्ट पे, no grammatical errors and finally pronunciation part, you need to work on that. Finally let's come to the introduction. Introduction part है क्या? तो 20 से 25 सेकंड का राउंड है जहां अपना नाम बताना है बच्चा आपको, अपना नेटिव प्लेस, क्वालिफिकेशन, फैमिली, आपकी strength, hobbies, why do you want to join the Indian Airforce, आखिर आप इंडियन Airforce क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। और ये रटा रटा नहीं होना चाहिए, आपका होना चाहिए ध्यान रखना। तो ये पूरे पॉइंट्स हैं जिनको आप स्क्रीनशॉट के तौर पे ले लीजिए बेटा कि Introduction पार्ट में क्या-क्या चीज़ें आपको कवर करनी है। आइए डिटेल में बढ़ते हैं। Common mistake, never start your introduction with the myself is, कभी माई सेल्फ का इस्तेमाल मत करिए।
बजाय उसके start as hello my name is या I am आप बोल सकते हैं। इन तीनों ही प्रोस्पेक्ट से आप अपने नेम को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, बता सकते हैं। कभी गलती से भी माई सेल्फ आप नहीं इस्तेमाल करेंगे। अक्सर कुछ बच्चे इस बात को कर जाते हैं जो कि गलत है। Start with the hello my name is and I am. Finally hello my name is, basically I hail from, आप डिफाइन कर सकते हैं। Hello my name is Saurabh Singh, basically I hail from Prayagraj, माँ सरस्वती की धरती, दैट्स इट। बट एक्चुअली आप प्रयागराज भी कह के रुक सकते हैं। I have complete my twelfth class schooling from जहां से आपने किया हुआ है, and now I am pursuing graduation from जहां से आप कर रहे हैं। There are X member in my family, that mean total member आप बताएंगे, six member, eight member, whatever. My father is, उनका नाम और ऑब्वियसली उनका profession. My mother is a housewife, और exactly how many brother and sister you have, that mean I have this much sibling, two three four, जितने भी भाई बहन आपके हैं, real brother and real sister आप डिफाइन करेंगे। स्ट्रेंथ में I am physically fit and mentally sound. I am also responsible, I am also responsible and cooperative by nature. I am a cheerful person, ये आपकी स्ट्रेंथ है जिनका ध्यान देना है। माय हॉबीज आर भी हो सकता है, माय हॉबी इज भी हो सकता है, but there is always option my hobbies are, तो उसको आप एड ऑन करिए। माय इंटरेस्ट आर आप उसको डाल सकते हैं। And finally I want to join Indian Air Force because, ये आपका डिसीजन है, आपको डिसाइड करना है कि क्यों आप इंडियन Airforce को ज्वाइन करना चाहते हो। इस पूरे फॉर्मेट को बेटा एक बार स्क्रीनशॉट में ले लीजिए, बाकी वीडियो में तो रहेगा ही, आप इसको देख सकते हैं। जीडी के सम की पॉइंट्स हैं जहां इंट्रोडक्शन पार्ट अहम था, अब जीडी की कुछ बातें ध्यान रखना है। इनिशिएटिव आपको जरूर लेना चाहिए बच्चा। कीप स्पीकिंग, बोलने की आदत कंटिन्यूटी में मेंटेन करनी चाहिए, ब्रेक ब्रेक करके ना बोलें। मोटिवेट अदर, दूसरों को भी मोटिवेट करें बोलने के लिए, जब आप अपना ओपिनियन रख लें, दूसरा कोई सपोर्ट करिए, वो भी अच्छे से बोले। स्पीक लॉजिकली, जब भी बात करें लॉजिकली बात करें। बॉडी लैंग्वेज आपकी कमाल की होनी चाहिए, should be very positive, energetic, enthusiastic, ये आपका एटीट्यूड कैरी करना है। फ्लुएंसी अच्छी होनी चाहिए, दैट मीन जब आप अंग्रेजी बोले तो रुक रुक के, अटक अटक के ना बोलें बेटा, एक फ्लो में क्लैरिटी के साथ बोलें। Express yourself confidently, confidence तो अच्छा होना ही चाहिए। लीडरशिप जरूर दिखाइए, इनिशिएटिव लीजिए, टीम को कोऑर्डिनेट करिए, सबको मौका दीजिए। Have a team spirit, team के साथ स्पिरिट भी अच्छी मेंटेन करनी है, सबके साथ कोऑपरेट करना है, सबके साथ एक अच्छा बॉन्ड एंड रिलेशन क्रिएट करना है। Communication must be good because इसके बिना कुछ हो ही नहीं सकता। और सोशल नॉलेज तो अहम है, बिना जिसके आप कभी भी एक अच्छा इंपैक्ट अपने असेसर पे नहीं डाल सकते। तो these are the key factor which is really you need to care when you are participating for the GD round. पहले अब जीडी में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिनको आपको मुझे लगता है नोट कर लेना चाहिए। इसके स्क्रीनशॉट वीडियो में तो रहेगा ही, कई बार बता चुका हूँ, बट ये टॉपिक बड़े अहम है। और इनमें सबसे पहला और अहम टॉपिक जो मैं आज लाऊंगा अभी यहाँ पे, smartphones are boon or bane. तो बेसिकली भाई ये आशीर्वाद है या श्राप है स्मार्टफोन। तो इसको लेकर के एक प्रॉपर ऐसे ही स्क्रिप्ट आपके सामने आ जाएगी जिसको ईमानदारी से आपको पढ़ना होगा और एक नोट्स के रूप में आपको बुलेट पॉइंट के तौर पे इसको तैयार करना होगा। फिर इसके बाद ऑफिसर्स आप बोलेंगे, ऑफिसर्स आपसे बोलेंगे कि now candidates, I have brief you all about the topic, I hope you all have understand the point, now you can start the discussion. अब आप डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं। डिस्कशन के दो ही प्रॉस्पेक्ट हो सकते हैं, एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है स्मार्टफोन के और एक नेगेटिव एस्पेक्ट्स हैं।
ये सच है कि आप केवल पॉजिटिव भी रख सकते हैं, ये सच है कि केवल आप नेगेटिव भी रख सकते हैं, बट मुझे लगता है कि एक बैलेंस माइंडसेट ये होता है कि पॉजिटिव फैक्टर्स भी बताने हैं, नेगेटिव भी बताने हैं और अंत में आपको कंक्लूजन पे आना है कि क्या होना चाहिए जिससे चीज़ें नेगेटिविटी से हटते हुए मोर पॉजिटिविटी की ओर बढ़ें और चीज़ें बेहतर से बेहतर स्वरूप में आ सके। तो this is the way how you need to give the conclusion when the GD is going to finish in the group, जब जीडी आपके ग्रुप में फिनिश होगी। And exactly I am telling honestly one thing कि जब आप एमकेसी का हिस्सा बनते हैं तो will work on every prospect of your physical. तो हम कमाल का ग्राउंड पर ट्रेनिंग देते हैं, जीडी के लिए बिल्कुल मास्टर बनाएंगे, will work hard for your communication part, your personality, etiquettes, जितने भी पैरामीटर्स हैं आपके ओवरऑल बॉडी लैंग्वेज को बेहतर करने का और आपकी कम्युनिकेशन को बेहतर करने का, वो सब कमाल का करेंगे। इसके लिए बुकिंग बिल्कुल स्टार्ट हो चुकी है, बच्चे फटाफट आ रहे हैं, तो आप भी कॉल करके nine six nine six double three double zero double three पर बुकिंग करिए। इसमें हैवी डिस्काउंट्स मिल रहे हैं आपको। एंड फिजिकल के जैसा ग्राउंड मैंने आपको बताया, बेहतरीन ग्राउंड पे पूरी फिजिकल ट्रेनिंग है, गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए स्पेशल अरेंजमेंट्स हैं, हॉस्टल्स के रहने के, जीडी के कमाल के सेशन होते हैं, बहुत मज़ा आएगा। एक स्टैंडर्ड, एक माहौल, वो चीज़ हम आपके क्रिएट करते हैं जो एग्जैक्टली इंडियन एयरफोर्स में आपका रुतबा मेंटेन करता है। और मैं प्राउडली ये बात कहूँगा कि एमकेसियंस जब पहुँचते हैं किसी सिलेक्शन सेंटर पे ना, तो बता देते हैं कि we are coming from the MKC, हम एमकेसी से आ रहे हैं और हर एसएसआर ये बात जानता है। और फाइनली मेडिकल के लिए बिल्कुल प्रॉपर हॉस्पिटल, क्योंकि ये भी बहुत अहम पैरामीटर है। Thirty to forty percent medical कारण से बच्चे आउट हो रहे हैं, तो हम नहीं चाहते वो कारण बने, और उस कारण का सोल्यूशन पूरे भारत में केवल Major Kalshi health care centre के पास है, जो कि Major Kalshi Classes की ही एक यूनिट है। तो बिल्कुल मेडिकल को लेके भी आश्वस्त, फिजिकल से लेके मेडिकल से लेके हर प्रॉस्पेक्ट पे हम आपको बेहतर बनाते हैं। तो फिर इंतजार क्यों कर रहे हैं, आइए फटाफट शुरू करते हैं फेज टू की जर्नी। कॉल करके official number nine six nine six double three double zero double three पर। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और मैं कहना चाहता हूँ मेरे लाल, तैयार हो जाओ सबके सब परमानेंट होने के लिए, ये हमारा वचन भी है और इसको हम कमिटमेंट के साथ आपको गाइड करते हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।